हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिसने अपनों का कौन भाय है साब जो हुआ बुरा हुआ लेकिन इसमें मेरी पार्टी पर्मन बिल्डर्स का कोई दोश नहीं है मैंने इंको चिकवाड़ी की जमीन दिलवाई थी अभी कुछ, 6 मेने पहला है किससे खरीती थी? विस्वजीत सान्याल जिस जगे पर समर की लाश मिली वो जमीन समर के पिता बिस्वजीत की थी 15 सेप्टेंबर उसी दिन समर सान्याल गाया भुआ था शाह दूसी दिन मारा गया हूँ सर एक बॉड़ी बुदूर मैला की है इसकी उम्रत साथ-पैसर साल के बीच रही होगी और दूसरी बॉड़ी जवान अग्मिक है इसकी उम्रत 30-33 के बीच होगी सर दोनों के सर पर गहरी चोट के निशाने है किसी मजबूत चीज से सर पर बार बार मारा गया है सर आइडेंटिफिकेशन प्रूब करने के लिए डियनेटेश करना होगा बाकि आपके पास दोनों विक्टिम्स के कपड़े है उनकी पैचान करने में मदद होना है यह दोनों कंकाल अमृता पाल और अनन्द बिस्वास कही है अगर वो अमृता दीदी और अनन्दी हुए तो उनके लोटने के उमीद उनका इंतिजार खतम होगा क्या हुआ होगा उनके साथ? कब लोट कराएंगे? यह सारे सवाल भी खतम होगा समर की गन नहीं मिली और समर के शरीर पर भी लड़ाई जगड़े क्या कोई निशान नहीं? यह सर्फ, सिर्फ सर पर वार हुए है हमला अचानक हुआ होगा सम्ने एक्सपेक्ट नहीं क्या होगा जबयर से वात है सम्ने विरेन से जगड़ा एसपेक्ट नहीं क्या होगा और कुलकूरता पुलिस को सारी डीटियल बेजा साइबर टीम से गःओ की विरेन की एक्जेक्ट लोकेशन पता करन्ने यह सब तो मुम्किन है विरेन के साथ चंदन मिज मिला हुआ हूँ एक को पैसो का लालज था और दूसरे को बदले का पॉलमी से बात हुई तुम है? हुई भी और नहीं जी नहीं मेडम मेरे पती तो बहुत भले इंसान है मैने इस संवर से रिष्टा रखके कलती की आप चंदन पर शक्मत कीजिए भलो आप आप चंदन पर शक्मत कीजिए साफ पता चल रहा था कि पॉलमी चंदन के दबाओ में बात कर रही था तब संवर के मडर में चंदन के हाथ होने के पूरे चांसे सह वो गुस्से में कुछ भी कर सकता है सज बता समार पेदी लायत है उसके पैसे पे मुझे माफ कर दीजे तुबारा इसा खभी नहीं होगा ये गिफ्ट तुझे तेरे आशिक दिया था ना जा पैन किया देख क्या रहिए जा तो मैं मालम है मैं सच में ट्यूगलाइट हूँ कॉलेज में जब इतने साल तक साथ में थे तो कभी रिलाइज ही नहीं हुआ कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ काश हम दुनोंने तब ब्रेक अप नहीं किया होता कितने खुपसूरत पल थे वो तुम्हें पता है जब मैंने सालों बाद तुम्हें चंदन की शाथी में देखा चंदन की दुलन बने गुए मेरे तो होशी उड़ गए दिल तो मेरा भी किया कि भाड में जाए ये समाच सीधा मंड़क छोड़कर तुम्हारी बाहू में चलियो तो आजाओ अभी आजाओ अभी आजाओ सर विरेन के फोन की एक्जक्ट लोगेश्ट फिर से ट्रेस नहीं उपाई है वो फोन अन करता है और कुछ दिन में सुच अफ कर देता है इस बार उसके फोन के लोगेश्ट क्या थी दमशेत्वर बाहाँ की पुलिस को डिटेट्स बेज दी कही है कि वरेन खेल क्या खेल गार हाँ चिकुवाड़ी वाली जमीन हमारी थी लेकिन काफी समय से बेकार थी अब हमें क्या पता वहाँ कॉन क्या दफन कर रहा है हाँ स्विकर हमें ने पता उन दोनों को वहाँ किसने दफना है लेकिन आपी की जमीन में आपके बेठे समर को भी दफना है किसी के साथ आपकी कोई दुश्मनी तो नहीं है चिकुवाड़ी जमीन को लेकर को यसी बात जुड़ी है अगर विरेन ने कुछ किया नहीं तो फिर वो गायब क्यों है कर क्यों नहीं लोटा अभी तक दिदी की बोल्चो तुम्ही है विरेन घर नहीं आया तो खुनी हो गया आप ऐसे सोच भी कैसे सकते हो अरे आपके सामने बड़ा हुआ है विरेन समर को सगे भाई से बढ़कर मानता है वो समर और विरेन एक साथ घर से बाहर गई थे समर की लाश मिली है और तुमारा विरेन तुम्हेतपूर में अभी भी गूम रहा है क्यों, क्यों भाग क्यो रहा है गर वांपस क्यू नहीं आता चंदन भी तो नहीं आया ना समर की मौत की खबर मिलने पर भी चंदन यह पर नहीं आया दुर्गा जबरदस्ती मेरे बेटे का नम बदना मत करो चंदन का ना अना कुछ साबित नहीं करता समर ने जो किया है उसके बाद चंदन का गुस्सा होना जायज है वाला लिदा इसी गुस्से में तुमारे चंदन ने मेरे समर को मार डाला क्या बोल रहीं आप बिना सोचे समझे घटिया इल्जाम लगा रही आप चंदन पर चंदन ने कुछ नहीं किया दुरूर विरेन ने किया होगा पैसो के लिए इस घर में पैसो का लालची कौन है सब अच्छी तरह से जानते हैं लालची किसे कह रहे हैं अरे इस घर में ना हम लोगी है जो सब कुछ चुप चाप सहते हैं आज तक दुरेन के बाबा पिश्वाची दादा के हुकम पर चलते आए हैं दुरूर का क्या दुरूर का और मैं आपके हुकम बान के हा रही हूँ हाँ क्या हैसियत है हमारी इस घर में दुरेन से जादा वो बाहर के भासकर को इज़त मिलती है मैं जानते हैं ने था ने के पॉलूमी मैं असिस्टेंस अब इंस्पेक्टर अजली आचारे तुम सो कुछ बात कर लिए जो तुम चंदन के सामने तो नहीं कर सकते पॉलूमी हमें लगता है कि शायद समर के मुर्डर में चंदन कहात है लेकिन चंदन को तो हमारे बारे में अभी पता चला है जो वो वीडियो मिला जो वीडियो आपके पास है उससे पहले तक तो वो बिल्कुल ठीक से बात करता था और तुम्हारी सास लालिता मैडम समर हमारे घर तभी आता था जब हमारी सास पिस्विजीत काका क्या होती और उन्हें तो ठीक से मुबाइल से पोटो लेना भी नहीं आता अच्छा पॉलूमी तुम्हारे इस रिष्टे के बारे में किसी को मालूम था नहीं मैडम बलकि सम क्या है । था सिर्गी दोस भासकर नमाशकर पॉलूमी जाए नमाशकर से बात घर इन यस प्रांकिन में वही हुआ इस जादा भूला मदबन नहीं, क्या लगता है तुझे कि तो खुछ से आया तो बज जाएगा सीधे सीधे बोल समर और पॉल्यूमी का सेक्स वीडियो क्यों मनाया तुने तर क्या बात कर रहे हैं आप कि नाटक मत कर तेरे अलावा समर और पॉल्यूमी के बारे मा और कोई जानता ही नहीं था जानता था सर पिरेन जानता था तुए अर दादा कहा थे कहीं नहीं है मज यहावा गूम रहे थे इसे चंदन की बीभी पॉल्यूमी काफे कमाल चीज है यार पिरेन, क्या बात कर रहे है तू? अगातक मत कर रहे है, सब पता है मुझे कैसे? समढ़ने है आज के टाइम पर किसी का फोन हाथ लजाए ना सारा इतिहास सामने है सर, मैंने आपको सब कुछ बता दिये हम मैं जाता हूँ है! कहा रहे है तू? मैंने कहा तू जाने के लिए? हा? वक थाश्वार समढ़ने रहे है सर, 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 सर! समर के साथ साथ हमें Amritah Paul और उसके भाणजे आरंद की मिलाश्वीली है जिससर तुम लोग ने मूल ये चिटफंड के नाम पर पैसे नाम पर पैसे या थिए तै मृट के तफना दिया उस Arm horr Ben जद अमर ने में तॉमर के पैसे उसे मज लोटा दिया मृट से जवा इससे मिलना ही थी उसके बाग अमरुदापल इससे मिलना ही थी ? हाँ सर क्या ? मर ने खैसे नहीं दी डियो भी तक ? precumin पैसे हशवर करने के लिए मुझे हाथ पहलाने पड़ रहे काकी, मुझे वाका ही नहीं पता था बासकर, ये नाटक बंद कर मुझे अच्छे से पता है, तुम लोगा ने हमारे पैसे खाए है ठीक है? मुले चिटफंड के नाम पर लालज देकर तुम लोगा ने सबको बेवकूब बनाया है अनत, थोड़ा दीर है या, लोग सुन रहे है शर्म हारी अप, मुझे को दोखा देने से पहले तुझे शर्म नहीं है ये मत समझना में बाकियों तरह डर के घबरा जाओंगा देखो अनत, बजार की हालत इस वक्त ऐसी है कि मुले चिटफंड अचानक बंद करना पड़ा लेकिन मैं अमरुता काकी के फंदरा लाग रोपे हर हालत मैं वापस लुटा हूँगा बस मुझे एक हफते का समय देदो ठीक है, मुझे मन्सूर है माशी, आप फिर से इस पर भरोसा कर रही हैं? अना, मुझे यकीन है कि इस बार ये अपना वादा निभाएगा निभाएगा न बिटा बिलकुल काकी, बिलकुल निभाएगा उसके बाद, उसके बाद मैंने फिर से समर से बात की ये देख, अमरिता पाल का चेक रेड़ी है विरेन अभी जा रहा है पोस्ट करने के लिए अब खुश थेंक्यू समर यार, थेंक्यू अब मुझे सच में लगा था कि अमरिता काकी को उनके पैसे मिल गए है अगर पैसे मिल गए होते हैं, तो हमरे अपडेश यह है कि अमरे तपल और अनंद की लाशे हैं रहे, सर मेरे सामने समर की बढ़ने विरेन की चेक दिया he सर सर काही मिरेन ने ने तो कोई खेल ने खेल है जो कुछ भी गलत होता है सबका आरूप मेरे विरेन के माथे पर समर को विरेन ने मारा पॉलमिया समर के बारे में विरेन ने चुपाया हद हो गया हां बस करो यह नाटक दुरगा मैं नहीं मानती कि विरेन ने आप लोगों को कुछ नहीं बताया होगा ललीता यकीन कर हमारा हमें नहीं पता था मैं नह इस परिवार के किसी भी सद्दे से पर मेरा कोई भरोसा नहीं है सब स्वार्ती है, सब लालजी है अब तो ये लगने लगा कि समर के साथ साथ विरेंग कभी पॉलमी के साथ Lalita, बहुत हो गया अपनी सुपान पर काभू रखो ये सही है फिर जाएं आपका समर, बेकाबू होके कोई भी गुल खिलाएं Lalita, जाएं यहां से वर्ना वर्ना क्या दादा? देबू की दरा डरती नहीं हूं मैं मेरा भी हग है इस घर पे तुझे ना मैं दरादा? ये क्या कर रहें आप? रिष्टों में दरारें बढ़ती जा रही थी दिलों में कड़वाहट और मन में संदे घर कर चुका था आरोप प्रत्या रोप, तक्रार और तनाव का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा था लेकिन नफरत की चिंगारी का आग बनना भी बाकी था साथ, विरेन का फोन फिर से सुच्ण रुआ था इस बार लोकेशन चिन नहीं थी चिन नहीं? यह विरेन का प्लान क्या है? अगर इसे पैसे लेकर वरार होना तो तो विर यह जगा जगा बटक क्यो रहा है? वोई तो है जो इसकी मदद कर रहा है साथ कहीं विरेन की जान बचाने के लिए तो नहीं भाग रहा है? समर के साथ जो हुआ शायद उसे खुद के साथ होने का डार है? रिफिका कहां? चैन नहीं में? ओके, थांक यू मा, मैं थोड़ी देर में आती हूँ तुम यहां के वाई? मुझे बुला लेती है विरेन अभी चिन्ने में कहीं भी जाए चोड़ूँगा नहीं उसको मैंने वादा किया है तुमसे मेरले इतनी मुसीबत क्यों उठा रहे? जिंदगी पर साथ देने का वादा तो निभा नहीं सकता लेकिन इस जंग में साथ देने का वादा जरूर निभाऊंगा और वैसे भी एक आम मेरे मतलब का है समर और विरेन जैसे लाल चिल उटेरे दीमा कैंस समाज के उनके मूले चिटफंड के वज़े से लाख लोगों के घर बरबाद हुए है विरेन के अलावा मूले चिटफंड से जुड़ा एक और इंसान जो भी यही है भासकर दास जंदन दुरगा तुम्हारा नाम ले रही थी विरेन को बचाने के लिए और सुलेख अबाभी ने भी तुम्हारा ही नाम लिया समर और बॉलोमे के बारे में तुम्हारे बेटरूम में गुषके ऐसे कौन वीडियो बना सकता है सब लोग विरेन पर ही इल्जाम लगा रहे है आपको तो बहुत भरोसा था ना विश्वचित दादा पर यह हुआ मुझे तु डर है कि कि अगर विरेन वापस भी आजाएगा ना तो यह लोग समर का खुनी सावित करके ही रहेंगे अलो मुझे तुम से मिलना है जल से चल्द विश्वजीत काका के घर में कभी एक्दम से खामोशी चा जाती है कभी अचानक से कौराम कौन सही है, कौन गलत ऐसा कुछ नहीं होता बेटा अपने अपने नजरिये की बात दुर्यधुन के लिए उसका रास्ता सही था और अर्जुन के लिए उसका एक तरफ विश्वजीत सान्याल ने भारी मन से अपने बेटे समर की चिता को अग्मी दी और वहीं दूसरी तरफ अम्रिता और आनंद के बचे अवशेशों को भी रितिका ने अग्मी चिता की लपते अब तक शांत नहीं हुई थी लेकिन आने वाले समय में सान्याल परिवार में लगी नफरत की आग जोरों से दहकने वाली थी हां में सब ले करा रहा हूं क्या किसकी इम्मत हुए ऐसा करने की यह बगवान वेटा ड्रम सिधा एक लाइन में एक इंच भी धन नहीं रगु अल इस रस्षी के पूरी फैंसिंग पक्के और इस तरह इस जमीन पर अधिकारी बिल्डर्स का बोर्ड बड़ा वाला इक है इसमीन पर पैर रखने की इंमत कैसे हुए तुमारी राजबुकी की जमीन का सौदा हुआ था इस जमीन का नहीं यह मेरी जमीन है तो आपकी जमीन पर कहां खड़ा हूं मैं आपकी जमीन फैंसिंग के उस तरफ है हम इस समय जिस जमीन पर खड़े हैं यह आपके चोटे भाई देवासी श्की थी जो उसने अब मुझे बेज दी आपकार कहीं के मुझे पुछे बिना एक शब्द नहीं बोलता था और आज मुझे पुछे बिना मरी जमीन पेजदी अपने इस से की बेचिया दादा बकार मैं नहीं हूँ आप है और आपका बेटा समर था तेवर सच कह रहा हूं दादा सबर ने मुल्य चिटफट कंपनी में कितने लोगों को चुना लगाया क्या मैं नहीं जानता और आप तो उससे भी बड़े मकार हैं सबर ने ऐसे लोगों को ठगा जो अंजान थे जिनको जानता नहीं था लेकिन आपने तो आप ओल शंबू कुछ पता जला गया साब मैंने शांतनों को देखा लेकिन हाथ से निकल गया ऐसे कैसे हाथ से निकल गया शंबू पक्का वो ही था आप आप परतिसद बोल रहा है शांतनों ही था आप जो चंबू का फोनाया था साम उसने शांतनों को एक्षा के दोगन पर देखा ता मगर वो हाथ से निकल गी शांतनों के लिए रेट लट जारी को किसी भी हाल में शांतनूं में या आचाईगा और वाली गारम पर पृश्य को गोग को रितिका पर कड़ी नजर एड़ सब्सक्राइब तक हमारा अंदाज़ा है वो रितिका के लिए मूले चिटफंड से जुड़े सभी लोगों से बदला लेना चाहता है हासकर तब रिरेन का फोन फिर से सचान हुआ है इस बार क्या है लोकेशा अमरीका अलो क्या इस बार बात भी कि किसे अपने बाप देवा शीश एट अपने काजन ब्रदाद चंदन बागचीस है बिश्वरित दादा, दादा, वो पुलिस मेरे चंदन को पकड़ कर ले गी है, दादा कुछ कीजे, रोके उन्हे, मैं आपसे क्या रहा हूना, विरेन का कोई कॉल नहीं आया था मेरे पास, कॉल रिकार्ड जूट नहीं बोलते है चंदर, कल शाम पांच बज केर पैंटीस मिर तु क्या कर रही है, चल जा, हाँ बोल, मैम कोई मजाग कर रहा था, वो रॉंग नंबर था, रॉंग नंबर पे तुम डेड़ मिनिट तक बाते करते रहे, पॉलमी, तुम मैडम को बताओ, कोई विरेन से बात हुई मेरी, मैं क्या बोलूँ, जब आपको कॉल आया तब लाद पूलीस से बाता, तुने कहा था ना, सब का अपना स्वार्थ, अपना लालच है, सही कहा था, मैडम, नहीं, नहीं, आ, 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 इस बात के पूरे चांसेज हैं, कि वरेन नहीं ही चंदन को मताया होगा समर और पॉलमी के अफेर के बारे में, अब रिशायद दोनों ने मिल का प्लान प्लाया हो, हम इस चंदन के मूँँ से सच उगलवा करी रहेंगा, सही मैं यहां चंदन को छुड़ाने नहीं आया हूँ, अगर समर के कतल में चंदन भी शामिल है, तो उसे सजा होनी ही चाहिए, पर मुझे लगता है कि यह काम चंदन अकेला नहीं कर सकते, हमें भी यही लगता है, विरेन और चंदन ने मिल कर यह प्लान बनाया हूँ, विरेन तो मेरे समर की दूम था, अपना दिमाग कहां था उसमें, इस तरह बार बार चगे बदलना, कभी कॉलकता, कभी चंदन पहुंच जाना, मेरी जमीन में समर की लाश को दफनाना, यह सब किसी बड़े प्लान का हिस्सा लगता है, यह एक ही आदमी कर सकता है, कौन? चंता करने के कोई बात नहीं है, आपका काम हो जाएगा देवाशिश से, अधिकारी जी मैंने अपने बड़े भाई को बहुत गहरी चोट पहुँचाई है, उम्मीद है आप अपनी बात को रखेंगे, दुरगा चंता मत करो, विरेन को कुछ नहीं होगा, यह अब इतने य पैसे चुराने का, अपने ही भाई के खोन का शक हो, वो जमीन के सौदे करता क्यों फिरेगा, कौनसी जमीन, हाईवे के बास हमारी एक जमीन है, देवाशिश ने उसका आदा हिस्सा भाउबली कुंदन अधिकारी को रातो रात बेच दिया, उससे बिना पूछे, बिना पत देवाशिश जी, आपका बेटा विरेन कहा है, मुझे इस बात का अंदाजा था कि आप विरेन को नहीं ढून पाएंगे, इसलिए मैंने खोदी उसे खोजने का काम शुरू करने, वो का है विरेन, जब मुझे आप लोगों से पता चला कि उसका फोन चिनने ही में वन हुआ तो मुझे लगा के मुझे किसी ताकतवर इंसान से मदद लेने हुए, कुंदन अधिकाली, जमीन तो पसंद है मुझे देवाशिश जी, बले आदी क्यों नहीं, रोशो गुल्ला आदा भी मीठा ही लगता है, आदी जमीन का दाम क्या लगा है, विरेन की सिलाम पर, सर मेरे पैसो के लिए जमीन नहीं भीची, अपने बेटे को ड्ढोनने के लिए सachtे दामों पर अधिकारी को खुल दिये。 मैं नहीं जानता हूं कि इतने दिनों से मेरा बेटा विरेन कहां है, लेकिन हाँ, एक बात जरूर जानता हूं, जैसा कै बेटे विरेन ने शमीन को नहीं मा प्लान था विरेन का और दे रहा। क्या बात हुई थी तेरी विरेन के साथ फोन पे? कितनी बार कहूं? मेरी विरेन से कभी कोई बात हुई नहीं थी मैं आप से दुबारा कह रहा हूँ उस दिम जो फोन आया था वो एक रॉंग नंबर था मुझे कोई प्लान वैन के बारे नहीं बता है तो मैं यह कैसे कह सकता हूँ देवाशीश मामा उसमें शामिल थे या नहीं? देवाशीश बहाने बना रहा है कोई ऐसे ही मुफ्त में अपनी जमीन देता है क्या? यो? अगर आपके समर की जन का सवाल होता तो क्या आप अपनी जमीन मुफ्त में नहीं देते? आने आपको बताया है ना देवाशीश को पहले से ही मुझ पर गुस्ता था तो अगर आप पर गुस्ता था तो वो आपको मरवाथ था समर को क्यों? क्योंकि उसकी जगे समर सर्पंच बनने वाला था आ मुझे सरपंच नहीं बनाया, इस बात का गुस्सा था, नाइंसाफी हुई थी मेरे साथ, यही गुस्सा, यही नाइंसाफी बदला देने का कारण बने, अमरबादिया समर को, और भी कही लोगो गुस्सा था, और भी कही के साथ नाइंसाफी की थी दादा ने, मेरे साथ, विरेन, ललिथा, चंदन, भासकर, भासकर. साथ, चंदन को काफी इंटेरोगेट किया, लेकिन यह अभी भी अड़ा हुआ है. इसके पिछले तीन महने के कॉल रिकॉर्ड में स्कान किये. पर विरेन और चंदन के बीच में कोई भी बाचित नहीं लिए. साथ, विरेन को आया ये फोन कॉल काई, इसलिए तो नहीं गुमाया गया. ताकि तैकीकात के दिशा गुम जाए. इस सभी सवालों के जवाब ये दे. अब दुर्गा काक्या एंटी, वो बहुत परहिसान है. आपने देबसी इस काका को पकड़ा है. अरे वाद, बड़ी चिंता है वाज कर तुझे, विसुजीव सान्याल के परिवार के. जी सर, वो परिवार मेरे अपने परिवार जैसे है. और तुमारे विसुजीद काका तुम्हे अपने बेटे समान मानते, काफी इज़त करते है तुमारी है ना? जी माडम, लेकिन आप लोग यह क्यों पूछ रहे हैं? तेरी माँ भगवद गीता पड़ती है ना? जी. तब तो तुझे पताऊगा कि महाभारत क्यों हुए थी? जब अपनोंने अपनों का हक लालच के वज़े से चीना था, तब हुए थी महाभारत. बिल्कुल सही कह रहे है सलाव, लेकिन अगर दुर्योदन आपनों को वो पांच काओं दे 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 था ना? शायद महाभारत नहीं होती है. और अगर विसुजीद सान्याल तुझे चीकु वाड़े वाली जमीन दे देता, तो समर भी नहीं मरता. बासकर के साथ क्या नायंसाफी की थी विसुजीद जीने? मूल्य चिटफंड एक धोका था, जिसमें लोगों का पैसा कहीं पर निवेश नहीं हुआ था. ये सारा प्लैन समर का था. मेरा बेटा हमेशा की तरह समर के पीछे खड़ा था. समर का पार्टनर था भासकर. बाबा, मूल्य चिटफंड में अभी तक 90 लाख रुपे खटा हुआ है, जिसके दो हिस्से होंगे. साथ लाख मेरे और तीस लाख भासकर के. वहा, तू तो लखपती बन गया, है? तो लखपती भासकर? कुछ सोचा है? सोचा तो है, पता नहीं कैसे बोलू आपसे. अरे, मूह से बूल पगले, और कैसे? वह आपकी चिकुवाडी वाली जमीन है ना? अगर इन पैसों के बतले आप मुझे बोह दे देते तो चिकुवाडी वाली जमीन? अरे, लखपती भासकर, क्या करेगा उस जमीन का? अपका आशरवाद रातो कुछ बड़ा करूंगा. समर बेटा, जी, शीकुवाडी वाली जमीन की क्या कीमत है अज की तारिकों? 35,00,000 के परीब हों के बारे? 35,00,000? तेरे बास तो सिर्फ 30,00,000 है भासकर? अरे, बेटे जैसा है तू, हाँ? जा, दे दी तीस में तुछे जमीन. शुक्रिया का अपने इससे के सारे पैसे भासकरने दादा को दे दिये. कहने के लिए जमीन भासकर की थी. पर जब सच सामने आया, तो वाक्य में भासकर के पैरों के नीची से जमीन किसकी. मदू, मदू, ये जमीन अप हमारी है. मुझा व उस गड़ाज में जाके मजदूर करने की ज़रूरत ही नहीं है. हमारे अच्छे दिन आने अने अने मदू, अच्छे दिन. वे, कोन है भाई तू? और इधर क्या कर रहा है? मदू, मैं तुम्हें फोन करता हूं, ठीक? सलचा इधर से. ये भाई सार्व, ये जमीन मेरी है, कहां जाओं मैं? बोलती है ना, ये जमीन तेरे ने बर्मन बिल्डर्स की है. तरफा कि यहां से? मरना है क्या? ये उम्र हो गई है नभासकर. है? मैं तो भूली गया. वो जमीन तो मैंने बेच दी थी. शायद बर्मन बिल्डर्स को. अच्छा जमीन ने सही, मेरे पैसे तो दे दीजे. बीक बासकर, पैसे तो चले गए. किसी और काम में डालती है. ये ले. पर कागा, अब मेरा क्या होगा? आपके पास तो इतनी सारी जमीन है. उसमें से कोई सी भी एक देदी जिनमा है. आपके टीक है, तो थोड़ा रुप मैं कुछ करता हूँ. ये बगवान, कड़े-कड़े पैर दुग गए. थोड़ा पैर दबा दे. चीक है. कई महीने हो चुके हैं इस बात को. आज तक जमीन नहीं मिली है भासकर को. जब दादा मुझ से अपने सगे भाई से सरपंच बनाने का वादा करके पलट सकते हैं, तो फिर भासकर क्या चीज है? भासकर क्या चीज है तो? इतना बड़ा दोका हुआ तरे साथ. पर तरफ दिल नहीं दुखा? हुआ ना जाब, बहुत दुख हो लेकिन मुझे ने, थमर को. क्योंकि बिस्वजीत काका ने मुझ से नहीं, अपने बेटे से दोका किया. तू बाबा से चीकुवाडी की जमीन खरीते. फिर? फिर जमीन की असली कीमत है 50 लाक, लेकिन मैंने बाबा को बताई है 35 लाक. तू तो जानता है, बाबा और काका ने जमीन का सारा काम मेरे ओविरेन की उपर छोड़ा है. ओ विरेन तो गधा है, तू बाबा से 30 लाक रुपे में जमीन खरीत और हम उसको 50 लाक में बेचेंगे. 20 लाक का मुनाफ़ा, 10 लाक तेरे, 10 लाक मेरे. समर के लालश ने उसे अपने बाब से मकारी करवानी चाहिए, लेकिन विस्वजीत काका ने सब चौपट कर दिया. सब मुझे तो लगता है कि विस्वजीत काका को बनक लग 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 दी, समर के रादों की. यानि तेरा नुकसान नहीं हुआ? नहीं, बोल्टा मुझे तो सबक मिला, कि पैसे से अपने पराय होता है. और साब अच्छी बात है कि मेरे पास बिल्कुल पैसा नहीं. क्यों? चिटफंड से तूने पैसे नहीं कमाए? देवाशिच का कहना है कि तो ने तीस लाक रुपए कमाए? देवु काका की बातों में आओगे, तो दोका खाएंगे साब. उनको तो अपने बेटे विरेन को बचाने के लिए कोई ना कोई बकरा चाहिए. वो बकरा तुए? साब मैं बकरा नहीं, मैं गदा हूँ. जो दुर्गा काकी के कहने पर देवु काका के लिए हैं आ गया. साब मुझे तो लगता है कि ये लोग मेरे दोस्त के कतल के इल्जाम में मुझे हलाल करके छोड़ेंगे. मेरे लड़के बहुत जल्द विरेन तक पहुंच जाएंगे, आप चिंता मत करो. जब विरेन मेले तो उससे कहिएगा सुखी गंज वापस लोटा है. असे कुछ नहीं होगा. पुलिस की कारवाई अलग दिशाना मुड़ चुकी है. सार, टेक मिनेट. विरेन के फोन के लोकेशन ट्रेस हो गई सार. वो यहां सुखी नगर में वापस आई होगा. किसी लॉज में है. और अभी उसका फोन अन है. तपनी विरेन मुझे आज ही चाहिए. तुरंत एक टीम नेकर निकलो. कुएक. सार. विरेन सुखी गंज में है. मैं तुम्हें पता मेसेज कर रही हूँ. पुलीस से पहले तुम्हें उस तक पहुचना होगा. तुम्हें अड्रेस बेजो बस. बाकिस अब मेरे पर छोड़ दो. हाँ मुझे अभी थोड़ा वक्त लगेगा. मैं पुलिस्टेशन में ही. अब ठीक है? हाँ मुझे क्या होगा? मैंने कुछ गलात होड़ी किया है. जालत की संकती में रहना भी गलत है. अब छोड़ दीजे सानियल परिवार की सेवा. हाँ ठीक है. मैं तुम्हें फोन करता हूँ बाद. देबाशीश जूट बोल रहा है. मुल्या चिटवंड का आइडिया विरेन का था. समर का सिर्फ नाम इस्तमाल हुआ था. और बाकी जो भी पैसा वैसा आया वो विरेन और भासकर में बढ़ता था. देबाशीश बोल रहा है कि मुल्या चिटवंड का सारा पैसा समर और भासकर के बीच बढ़ता. उसका बेटा विरेन दूद का दुलाओ. विश्वजीव कहता है कि सारा पैसा विरेन और भासकर के बीच बढ़ता. समर का सिर्फ नाम इस्तमाल बाओ. और भासकर बोल रहा ह तो आपने भी किया था, अपने बेटे समान भासकर के साथ, पैसे ले लिए, लेकिन उसे चीखु वाड़ी वाली जमीन नहीं थी, हाँ मैंने ऐसा किया था, भासकर हमारे खर में खुल मिल गया था, समर के साथ घूमता पिरता था, वहां तक ठीक था, लेकिन वो हमसे बलाबर करने की कैसे सोच सकता था, पर जमीन खरीदे का प्लान तो समर का था, भासकर का तो सिर्फ चेहरा था इस दीक पर, पैसों के लालच में मेरा बेटा मुझे धोका नहीं देगा, लालच का चश्मा पहनने के बाद रिष्टे नहीं दिखाई देते है, चाए वो भाई हो या और भाई बेटे, करने का बने का अगा, जा पर बाद बेटे, करने का लालच में दूप के लिए व्रेन किसी भी हालत में हमारे हाथ से निकलनानी चाहिगा, इसे पकड़ने के बाद तुरन करो मझे, जे सर् वीरेन हमें पता है तुम अंदर हो दर्बाजा खोल दो तुम बच नहीं पाऊँगे वीरेन पुलिस पॉलिस पॉल्च गई मिला विरेन बताया उसने क्यों मारा मेरे पेटे को क्या क्या हुआ वीरेन मिला कौन था क्या क्या राता मताते क्यों नहीं वीरेन नहीं मिला तो किसे पकड़ाया अपने मेरा वीरेन का है देखे सबर रखे सब पता चल जाएगा पूछता चल रही है जोट देख ठमड करने के लिए क्यों नेकला था बत साब मेरा नाब दिवाकर रहे साब मैं मैं कहना हूँ तो वीरेन का फोन लेका देख बर मैं क्यों गुम रहा था साब मुझे पांच तक रुपे किस सोने का ब्रेसलेट और मोबाइल दिया गया था पूरा थेश घुमने के लिए का गया था साब किसने का था और ये ब्रेसलेट आज से तेरा और ये फोन भी रख जैसा बताया था ना द्रगो बिल्कुल ऐसा ही को हुआ ठीक और थोड़ी दिर के लिए इस फोन कौन करना और अगर मुझसे बात करनी है न तो अपने फोन से करना ठीक हमार विरेन और मैं हम तीनों मूले चिटफंड में बराबर के हिस्सेदार थे मूले चिटफंड एक ही नीग पे खड़ा था लालच पैसो की और इरादा था लोगों के पैसे एंटना मूले चिटफंड की कहानी देवासी इस विस्वजीद तूने ज़ा सुनाई तब जूटी थी तुम सब के सम मिले वे थे तुम समने मिलकर गरीब आपा पैसा लुट रहे हैं हाँ जमीन का दोगा किस ने किसे दिया था विस्वजीद सान्या नहीं उसने मुझे दोगा दिया था वाँ वाँ भासकर या पैर दवाता है तू तुझे तो मालिश की दुकान खोलनी चाहिए यह यह थी तक आपने मुझे वह जमीन नहीं थी करता है कि मैसे उधार लिया किया मैंने पैसे दिये वह पैसे भी मेरे बेटे से कमाएं तुने वरना तेरी आउकाद थी तीस लाग कमाने की समर तुझे आथा मैंने बड़े कामों में छोटे लोगों को शामिल मत कर देख ल अब तू बस कर, तो जैसे लोग ने इस घर में जाडू लगाते हैं, मेरी वज़े से सब ने तुझे इतना प्यार दिया, और तू बाबा से वासूली कर रहा है, मन करता है तुझे पार कर, तो जमीन हाज से गई, उपर से बेज़ेती हुई वह लग, दुश्री तरफ से वो अमरिता काकी और उनका बांजा अनन, वो मेरे घरा दमके, पैसे लेने के लिए, मुली चिटफंड के नाम पर लालज देकर तुम लोग ने सबको बेवकूप बनाया है, ये मत समझना में बाक्यूंक तरह डर के धवरा जाओंगा, मैंने समर से सच में का था, कि कम से कम, अम पुली चिटफंड का बलिग्राम वाल ओफिस तेरे नाम है, ये क्या बोल रहा है यार, हम लोग तो पार्टनर्स हैं ना, तिर मुनाफे में, नुक्सान में ने, रमजा, मेरी कुछ समझ में नी आ रहा था, मैं दुनिया में सबसे हारा हुआ, सबसे चोटा और सबसे तम्स समर, ये तो गलत है मैं, मेरी जमीन भी चन गई, और वो अमरता काकी का भांजा, वो भी मुझे ही धमका रहा है, कैसा दोस्त है, तो मेरी कुछ मदद ही नहीं कर रहा है, मैं तेरी हर गलती को छुपाता हूँ, यहां तक ही जब तु चंदन की पार, बहुत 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 ब अश्कर, यह छोट, क्या हुआ, किसी से रडा ही हुई, कैसे लगे है, मुझे कुछ नहीं हो, आप बाइक से पेसल किया था, मैं ठीक हो, तेक हो, मैं नहीं चाहता था कि जो जल्दत मुझे मिली है, उसके बारे में मेरे परिवार को पता चाले, पर उसी दिन मैंने ठान लिया था, कि अब अपनी सारी मुश्किलों को जड़ से खड़ वे कुँगा, इसलिए चुक्चा पहले की तरह, तान्यल परिवार के तरह काम करने लगी, सौरी, समर से फिर से दोस्ती की, और अपने गुसे को अंदर ही अंदर पालता रहा था, इस पर उसी, यही आने के लिए कहा था था ना? अबेटा, कहा तो यही कहा ता लाप के पास उसके बाद मैंनों कोसी जमीन में दफन कर दी है, जहां पर मेरे अर्मान दफन होए था, फिर मैं मौका आता रहा, कि कब सही मौका मिले और मैं सान्याल परिवार पे कहर बन के तूट पड़ूं, जब वो कुंदन हदीकारी की चालेस लाग की डील वाली बात ही, तब मैंने समर और विरेन को चीक वाड़ी बुलाया, समर और विरेन खुद अपनी मौत के पास चल कर आए थी, यार ये भासकर साल एती देर सा में खड़ा करके खुद का मरिया यार, समर के बाहर आ गए थी, उसे बहुत बड़ा शौक लगा था, शौक तो लग नहीं था, क्योंकि इ दर और लालच में डूबे इंसान को बर्गलाना बहुत आसान है, तू सही कह रहा है यार, मुझे ये डर है कि मैं अपने बाप की तरह कहीं है, अपने बड़े भाई का गुलाम बन के ना रहे जो, इसलिए कह रहा हूँ, सोच, तुझे राजा बनना है या प्रजा, देख, इतियास गवाए, गद्धी उसी को मिलती है, जिसने अपनों का खून बाहा है, पर यार मैं खून नहीं करूँगा, तुझे सिर्फ मेरा साथ देना है, तू बस समर को वहाँ पर लेकरा, बाकी का मेरा, उसके बाद तुझे सिर्फ खायल होने का नाटक करना है, और कुछ न सोच कर रहा है, मैंने जान बुच के समर की लाश को अमरिता पाल और आनंद की लाश के पास दफना दिया, और विरेन की लाश को दूर जाके दफनाया है, ताकि समर के कटल का शक विरेन पर आ जाए, इतनी कहानिया, इतनी प्रेनिक, तिर भी पकड़ा गया ना तो, मुझे यह कोई अफसोस नहीं है, मेरा बदला पूरा हुआ, सान्याल परिवार बरबाद हो गया, समर और विरेन तो रह नहीं, और वैसे भी आज नहीं तो कल वो एक दूसरे को मारी डालते है, लालची है ना, अबने बाप की तरह है, और पिर महा बारत में आकर में कांड को तो अबने आपको कर्ण समझने की भूल मत कर, क्योंकि इस महा भारत में सब के सब तुरियोधन थे, अब क्या करेंगे इतनी जमीन और इस दोलत का दादा, जिन लोगों के लिए जुटाया था वही नहीं रहे, बद्दुआ लगी है में दादा, बद्दुआ, लोगों को लाल लालच देगा लूटते रहे, और आज उसी लालच ने लूटकर हम सब को कंगाल कर रहे हैं। कि लालच के प्रभाव में भासकर ने चार लोगों की हत्या कर दी। लेकिन लालच की फितरत है अधूरा रहना। धनलाब चिट फंड, मूले चिट फंड इन सबी स्कीम्स में लोगों को जो बड़े बड़े प्रलोवन दिये गए थे, वादे किये गए थे, वो वास्तविक नहीं थे। लेकिन अफसोस की बात ये है कि अपने पैसे को तेजी से दुगना और चुगना करने की होड़ने सब की आँखों पर परदा डाल दिया था और असल हकीकत किसी को नजर नहीं आई। हमारे साथ ऐसा ना हो, इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम अपनी मेहनत की कमाई को इन्वेस्ट करते समय पूरी तरह से सतर्कता बढ़ते हैं। और कल होने वाले बड़े मुनाफ़े के लालच में अपना वर्तमान, अपना सुख चैन दाव पर ना लगाएं। अब मैं आनूप सोनी आपसे बिदा लेता हूँ, कल रात कौन बनेगा करोड़ पती के करमवीर एपिसोड के बाद, आपसे फिर मलाकात होगी एक नए केस के साथ। और याद रखें, क्राइम और आपकी बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं। सतर्क रहें, सुरक्षित रहें।